नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel physical education with Anil में। मैं आपका होस्ट अनिल चौधरी लेके आऊँ नई वीडियो। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ज़्यादा शानदार होने जा रही है क्योंकि वीडियो में हमने पांच वीडियो का दम एक ही वीडियो में डाला है। इसी वजह से ये थोड़ा सा लेट हो गया है इस बार वीडियो को, क्योंकि अच्छी वीडियोस में टाइम लगता है, कंटेंट ढूंढने में, उसे लिखने में, उसे बनाने में समय लगता है। तो वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक करें, comment करें और share करें ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्त तक, एस्पिरेंट्स जो तैयारी कर रहे हैं Physical Education कंपटीशन एग्जाम्स की। इसके अलावा दोस्तों आप सभी का धन्यवाद हमारे चैनल को इतना प्यार देने के लिए, बीस हज़ार सब्सक्राइबर्स हमारे चैनल पर पूरे करने के लिए। इसी के लिए हम आपके लिए खुशखबरी लेके आए हैं कि एस एन सिंह जी की वस्तुनिष्ठ बुक जो है, जो आपको मार्केट में थोड़ी कॉस्टली मिलेगी, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स में भी आपको मिलेगी, लेकिन हमारे से Physical Education With Anil से आपको यही बुक पाँच सौ बीस रुपये में मिल जाएगी फ्री होम डिलीवरी के साथ। तो बुक आपके सामने है, आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी बुक है, पूरी की पूरी वस्तुनिष्ठ है, ऑब्जेक्टिव है और काफ़ी नीडी है। जो बच्चे इस टाइम पे प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए काफ़ी अच्छी रहेगी। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। हाल ही में किस बैंक ने पांच करोड़ रुपए राष्ट्रीय विकास, राष्ट्रीय खेल विकास कोष को दिए? Recently which bank has donated rupees five crore to national sports development fund. तो किस बैंक ने दिए हैं दोस्तों? सही बताया आपने एकदम कि भारतीय स्टेट बैंक। ठीक है दोस्तों, भारतीय स्टेट बैंक, सी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। होमवर्क में भी सभी ने इसको सी ऑप्शन को सही बताया था। और जैसा कि आप देख सकते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का लोगो किस प्रकार दिखता है। तो ये बना कब तक, कब इसकी फाउंडेशन डली थी? तो नाइनटीन फिफ्टी फाइव, उन्नीस सौ पचपन। हालांकि इसके जो डिफरेंट छोटे-छोटे बैंक्स थे जब ये इसको मिलके बनाया गया था उन्नीस सौ पचपन में, तो वो बैंक्स पहले बने थे, लेकिन मेन जो ये नाम है ये कब आया? उन्नीस सौ पचपन में आया। ठीक है दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में फिर से किसे चुना गया? Who re-elected as president of Boxing Federation of India? तो किसे चुना गया दोस्तों? सही बताया आपने एकदम, बी ऑप्शन करेक्ट है, अजय सिंह। तो बिल्कुल भी गलती ना करें, फोटो आपके सामने है। अगर क्वेश्चन ये आता है कि भाई बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया बनी कब थी, तो नाइनटीन फोर्टी नाइन, पच्चीस फरवरी नाइनटीन फोर्टी नाइन इसका करेक्ट आंसर रहेगा। अजय सिंह जी की फोटो आपके सामने है, आप अच्छे से इन्हें देख सकते हैं। थर्ड क्वेश्चन, किस देश को उसके नाम ओलंपिक में ध्वज अगले दो वर्षों के लिए विश्व चैंपियनशिप में उपयोग करने पर प्रतिबंध है? Which country is banned from using its name flag at Olympics World Championship for next two years? तो इसका आपको पता होना चाहिए, अगर नहीं पता है तो आपको पता होना चाहिए। रशिया को इस टाइम पे इन सभी चीजों से बैन लगा दिया है।
लगा रखा है सॉरी। तो आपको पता होना चाहिए ये क्यों लगाया है। तो आपको पता होगा 2014 के जो सोची ओलंपिक्स थे, विंटर ओलंपिक्स जो थे, हालांकि वो अभी तक के सबसे महंगे ओलंपिक्स भी हैं जैसा कि अभी जाना जाता है, समर ओलंपिक्स से भी ज़्यादा पैसा विंटर ओलंपिक्स में लगा दिया गया था उसमें। और इसमें रशिया में ही है सोची, पहले ही मैं इस बात को यहाँ पे क्लियर कर दूं तभी आपको ये बात समझ आएगी। इसमें हुआ क्या कि रशिया की तरफ से ही ये जो डोपिंग था, जो डोपिंग आप जानते होंगे, प्रोहिबिटेड सब्सटेंस का सेवन करना, तो स्टेट स्पॉन्सर्ड डोपिंग प्रोग्राम नाम दिया गया इसे, क्योंकि रशिया ने खुद ही अपने प्लेयरों को छूट दी, उनकी हेल्प करी डोपिंग में। ठीक है दोस्तों, तो वाडा जिसको आप जानते हैं, वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, ठीक है दोस्तों, उसने स्ट्रिक्ट पनिशमेंट दी थी, चार साल के लिए बैन करने के लिए ही कह दिया था कि इनको कहीं पे भाग ही मत लेने दो। पर उसके बाद आपका जो court of arbitration for sports जो है, जो कि एक इंडिपेंडेंट आपकी ऑर्गेनाइजेशन है जिसका लॉसेन स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर है, वहां पे विश्व के स्पोर्ट्स के सारे जो केस होते हैं वहीं पे सॉल्व करे जाते हैं। वहां पे रशिया ने अपनी बात उठाई और ऐसे बोला कि भाई ये मानते हैं हम गलती है, लेकिन हमारी थोड़ी सी छूट करी जाए, एथलीट्स का नुकसान ना करा जाए। तो उन्होंने उनके ऑर्डर पर ये एक्शन लिए गए कि ओलंपिक में रशिया का ध्वज नहीं लहराएगा अगले दो साल के लिए, और ना ही उनका नाम उनकी टी शर्ट्स पर रहेगा, जो भी उनके ट्रैक सूट होते हैं। तो एक शर्मिंदगी का काम है कि ऐसा काम ही क्यों करा कि आपको इस प्रकार से शर्मिंदा होना पड़ रहा है समाज में। ठीक है दोस्तों, तो इसको बिल्कुल करें। और आपको पता होगा अगर क्वेश्चन ये आ जाए कि वाडा के इस टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है, तो आपको पता होगा विटोल्ड बांका, जो कि पोलैंड से बिलोंग करते हैं। और जब ये केस चल रहा था 2014 के आसपास ये स्टार्ट हो चुका था केस, तो क्रैग रेडी नाम के प्रेसिडेंट उस टाइम पे थे, जो यूके मतलब कि आपका यूनाइटेड किंगडम से बिलोंग करते थे। ठीक है, करते हैं। फोर्थ क्वेश्चन, अब आ जाते हैं आज के क्वेश्चन। होमवर्क खत्म हो चुका है, बेहतरीन क्वेश्चनों की सीरीज लेके आए हैं। तो निम्नलिखित में से कौन सा पेट की परत नहीं है? आपके सामने ऑप्शंस है म्यूकोसा, सब म्यूकोसा, मस्कुलरिस, ये क्या है दोस्तों, मस्कुलरिस और पेरोसा और सेरोसा। तो क्या आंसर है इसमें दोस्तों? तो सही बताया आपने एकदम, पेरोसा। पेरोसा जैसी मसल कोई नहीं होती है, कोई भी ऐसी परत नहीं है। ठीक है, डी ऑप्शन एकदम करेक्ट रहेगा। हालांकि यहाँ पे डी और डी सेम हो गए हैं, पर मैं क्लियर कर दूं यहाँ पे सेरोसा की बात नहीं कर रहा हूं, पेरोसा की बात कर रहा हूं। ठीक है दोस्तों, अब आपके सामने फोटो है, इसमें आप देख सकते हो किस प्रकार से म्यूकोसा होती है। अगर पूछा जाए इनर मोस्ट लेयर, मतलब कि सबसे अंदर की परत कौन सी होती है, तो आप क्या बताएंगे कि म्यूकोसा होती है। ठीक है दोस्तों, जिसे हम स्टोमक की लाइनिंग भी कहते हैं। इसी में आपके ग्लैंड्स होते हैं जो एंजाइम्स और एसिड प्रोड्यूस करते हैं, जिस जो हमें फूड डाइजेशन में हेल्प करते हैं। जैसे एच सी एल हो गया, इसके अलावा पेप्सिन हो गया, रेनिन हो गया। पेप्सिन आपका प्रोटीन का डाइजेशन करता है, रेनिन आपका मिल्क का डाइजेशन करता है। तो ये सब चीज़ आपको पता होनी चाहिए। इसके बाद आता है आपका सब म्यूकोसा, मतलब कि सेकंड लेयर, वो कहाँ अटैच होती है? वो म्यूकोसा से अटैच होती है।
बेसिकली ये म्यूकोसा को मस्कुलरिस जो कि थर्ड लेयर है उससे कनेक्ट करती है, उन दोनों के बीच में रहती है। तीसरी लेयर क्या है दोस्तों? तीसरी जो होती है वो मस्कुलरिस होती है। मस्कुलरिस आपके नाम में ही मसल का है, ठीक है, मसल का आधा इसका मस्कुलरिस, तो ये मसल की ही बनी होती है लेयर, ठीक है दोस्तों। अब इसके अलावा लास्ट है आपकी सेरोसा। सेरोसा अगर क्वेश्चन ये आए कि सबसे बाहरी परत का नाम बताइए, उसे कुछ नहीं जानना, उसे बाहरी परत का नाम पूछना है एग्जाम में, तो आप क्या बताएंगे कि सेरोसा है जो बाहरी परत है जो आपके स्टमक को कवर करती है, ठीक है दोस्तों। चारों की चारों आपको मैंने बता दिए, सीक्वेंस में याद रखें, अदरवाइज पेपर में क्वेश्चन गलत होने के पूरे चांसेस हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे अब आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं इसका क्या आंसर है। पांचवा क्वेश्चन, निरंतर, निरंतर प्रशिक्षण की खोज किसने की? हु डिस्कवर्ड कंटीन्यूअस ट्रेनिंग? तो किसने करी थी दोस्तों? तो सही बताया आपने एकदम, ए ऑप्शन एकदम करेक्ट है, डॉक्टर अर्नेस्ट वैन एकिन, ठीक है, डॉक्टर अर्नेस्ट वैन एकिन। तो मैंने जैसा कि आपको बता दिया है कि यहां पे पहला ऑप्शन जो है इन्होंने करी थी कंटीन्यूअस ट्रेनिंग की डिस्कवरी, ठीक है। अब यहां पे दूसरा ऑप्शन जो है जिसका नाम यहां पे क्या दे रखा है, वॉल्डेमर गर्सलर, ठीक है। वॉल्डेमर गर्सलर की क्या अहमियत है Physical Education में, तो आप जानते होंगे इन्होंने किसकी डिस्कवरी करी है दोस्तों। सही बताया आपने एकदम, इंटरवल ट्रेनिंग। इंटरवल ट्रेनिंग आप जानते होंगे, इंटरवल ट्रेनिंग आपकी लेट नाइनटीन थर्टीज में डिस्कवरी हुई थी इसकी। और इसमें होता क्या है, इसमें आपका हाई इंटेंसिटी वर्कआउट होता है एक तो, ठीक है, और साथ में एक छोटा सा ब्रेक दिया जाता है बीच में। कंटीन्यूअस ट्रेनिंग में कोई ब्रेक नहीं दिया जाता, इसीलिए उसको एक कंटीन्यूअस प्रोसेस में लिया गया है। लेकिन इंटरवल ट्रेनिंग में रेस्ट दिया जाता है, चाहे वो छोटा सा दिया जाए, एथलीट की परफॉर्मेंस के हिसाब से दिया जाता है। अब आ जाते हैं तीसरे पे। तीसरा क्या है दोस्तों, गोस्टा हॉलमर, जैसा हिंदी में भी दे रखा है। तो गोस्टा हॉलमर को आप जानते होंगे, ये किसके लिए फेमस है, तो ये किसके लिए है, तो फार्टलेक ट्रेनिंग, ठीक है, फार्टलेक ट्रेनिंग। तो फार्टलेक ट्रेनिंग भी एक आपका कंटीन्यूअस प्रोसेस है। देखिए मैं बहुत अच्छे से कह रहा हूं, फार्टलेक ट्रेनिंग भी एक कंटीन्यूअस प्रोसेस है, ठीक है, और ये कंटीन्यूअस प्रोसेस है, लेकिन इंटरवल ट्रेनिंग का एक रूप देखा जाता है इसमें, क्योंकि इंटरवल ट्रेनिंग भी हम किसके लिए, स्पीड के लिए करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो स्पीड मेंटेन करने के लिए इसमें भी आपको मेंटेन करके रखनी पड़ेगी, लेकिन बात यह है कि कंटीन्यूअस है तो इसमें कोई रेस्ट नहीं रहता है, इसमें पेस ऊपर नीचे होती है, ठीक है। लास्ट क्या है दोस्तों, तो लास्ट है आपका मॉर्गन एंड एंडरसन। तो मॉर्गन और एंडरसन की अगर बात करी जाए तो इनकी क्या अहमियत है, तो सही बताया आपने दोस्तों, इन्होंने क्या डिस्कवरी करी थी, सर्किट ट्रेनिंग, ठीक है, सर्किट ट्रेनिंग, जिसमें आप मिनिमम 10 के आसपास आप अपने आइटम्स रखते हैं, मतलब कि टेस्ट रखते हैं, जो एक्सरसाइजेज जिन्हें कह सकते हैं आप, वो करनी होती हैं और एक रिदम में करनी होती हैं बिना रेस्ट के, ठीक है दोस्तों।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, उस खेल का नाम बताइए जिसका क्षेत्र पूर्व से पश्चिम तक चिन्हित है। Name the name the game whose field is marked from east to west. तो आप अगर शारीरिक शिक्षा से जुड़े हुए हैं तो आपको पता होगा जो हमारे कोर्ट होते हैं, जो हमारे फील्ड होती हैं, वो Physical Education में खो खो को छोड़ के ज़्यादातर सारी की सारी नॉर्थ टू साउथ बनाई जाती हैं। ठीक है दोस्तों, क्या बोला मैंने? जैसे ये नॉर्थ है जिसको हम उत्तर कहते हैं, ये साउथ है जिसे हम दक्षिण कहते हैं, ये पूर्व है मतलब कि जिसे हम ईस्ट कहते हैं, ये पश्चिम है जिसे हम वेस्ट कहते हैं। तो हमारे हिसाब से जैसे Volleyball का कोर्ट है तो Volleyball का कोर्ट कुछ इस प्रकार बनेगा। ठीक है, अब आप पूछ रहे होंगे इसकी बात ही क्यों हो रही है कि ऐसा बनाना ही क्यों है, मैं क्यों बनाऊं ऐसा, मैं तो ऐसे बनाऊंगा, मैं तो इस प्रकार से बनाऊंगा। तो आप बनाने को बना सकते हो, लेकिन उसमें प्लेयरों को बहुत दिक्कत आने वाली है, क्योंकि आपको पता होगा ईस्ट से हमारा सूरज निकलता है और सूरज निकलता है तो अगर ये फील्ड ऐसे होगी तो यहाँ के जो खिलाड़ी हैं उनको कुछ नजर ही नहीं आएगा। ठीक है दोस्तों, तो फील्ड को इस प्रकार से बनाया जाता है, चाहे खिलाड़ी इधर देख रहे हों चाहे खिलाड़ी इधर देख रहे हों, क्योंकि इधर टीम के खिलाड़ी इधर देखेंगे और इधर के इधर देखेंगे, तो दोनों को सूरज से कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर ये क्वेश्चन ऐसा कह रहा है कि भाई एक फील्ड है वो ईस्ट टू वेस्ट होती है, मतलब कि उसका कहना यह है कि उसका डायरेक्शन जो है वो ये है, मतलब कि खो खो का यहाँ पे पोल होगा, एक पोल यहाँ पे होगा। अब आप सोच रहे होंगे इसमें ऐसा क्यों है, तो आप तो देखो ये आपको समझने वाले थोड़ा सा देखना पड़ेगा। इसमें इस प्रकार से यहाँ पे बॉक्स बने होते हैं जिसमें स्टूडेंट्स मतलब कि प्लेयर्स बैठते हैं, एक का फेस इस प्रकार होता है, एक का इस तरफ होता है, एक का इस तरफ होता है, एक का इस तरफ होता है। तो आप अगर ध्यान दें तो जो इनका फेस है ना उस तरफ तो धूप आएगी ही नहीं। अगर आप इसको आप इसको बनाते हैं नॉर्थ टू साउथ, अगर आप इसको ऐसे बनाते हैं तो खिलाड़ी कुछ इधर देखेंगे और कुछ इधर देखेंगे, तो फिर तो उनका फेस ईस्ट की तरफ हो गया, तो वो तो हार जाएंगे क्योंकि भाई उनके मुंह पे सूरज पड़ रहा होगा। तो हमेशा याद रखें खो खो का जो ग्राउंड होता है वो ईस्ट टू वेस्ट बनाया जाता है, मतलब कि पूर्व से पश्चिम तक। ठीक है, I wish explanation अच्छी लगी होगी। जो स्टूडेंट्स जानते हैं वेल एंड गुड, जो नहीं जानते उनके लिए एक नया कंसेप्ट आपके सामने। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव शरीर में कितने प्रमुख लार ग्रंथियां होती हैं? How many major salivary glands are there in this human body? तो ह्यूमन बॉडी में कितनी मेजर ग्लैंड्स पूछी जा रही है यहाँ पे। पहली बात यहाँ पे पेयर नहीं पूछा है, ठीक है, अगर पेयर पूछा होता तो हम तीन पे टिक कर देते, ठीक है दोस्तों, तीन पे टिक कर देते, लेकिन यहाँ पेयर नहीं पूछा है। यहाँ पे क्या पूछा है कि टोटल बताइए, तो यहाँ पे छह आप टिक कर देंगे, मतलब कि छह, सी ऑप्शन एकदम करेक्ट है यहाँ पे, ठीक है, हिंदी में सी है और इंग्लिश में बी है। अब आपके सामने एक फोटो है, आप इसमें देख सकते हैं कि किस प्रकार से अलग-अलग यहाँ पे ग्लैंड्स होती हैं। इनमें अगर मैं बताता, बताना चाहूं तो पैरोटिड ग्लैंड, पैरोटिड ग्लैंड जो होती है वो सबसे बड़ी सलाइवरी ग्लैंड होती है, लार्जेस्ट सलाइवरी ग्लैंड। क्योंकि क्वेश्चन इजी नहीं आते हैं, अब लेवल बढ़ चुका है तो चीजों को डीपली पढ़ें। सबसे छोटी सलाइवरी ग्लैंड पूछी जाए, लार ग्रंथि पूछी जाए सबसे छोटी, तो सब लिंगुअल ग्लैंड, ठीक है दोस्तों, सब लिंगुअल ग्लैंड सबसे छोटी ग्रंथि है, लार ग्रंथि, स्मॉलेस्ट सलाइवरी ग्लैंड।
आई विश आपको ये कंसेप्ट अच्छा लगा होगा। चलिए आठवें क्वेश्चन पे आ जाते हैं। डैश तैरकर सात समुद्र पर पार करने वाला पहला भारतीय, the first Indian to cross seven important seas by swimming. तो कौन है दोस्तों वो? सही बताया आपने एकदम, बूला चौधरी, ठीक है। ये एक फीमेल है, ये एक महिला खिलाड़ी हैं, स्विमिंग की बहुत अच्छी महिला खिलाड़ी रही हैं, जिन्होंने बाद में वेस्ट बंगाल में अपना पॉलिटिकल करियर बनाने की भी पूरी कोशिश करी है, ठीक है दोस्तों। तो थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान रखें कि बुला चौधरी हैं जो कि जिन्होंने सात आपकी सीज को क्रॉस करा है और पहली भारतीय हैं ऐसी। इन्होंने इंग्लिश चैनल पार्ट्रेट आपका जो क्रॉस चैनल है उसको भी क्रॉस करा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों? तो नाइन्थ क्वेश्चन, ओलंपिक का आदर्श वाक्य क्या है? What is the motto of Olympics? तो दोस्तों आपको सभी को पता होगा कि सिटियस, अल्टियस एंड फोर्टियस, जैसा कि मैं यहां लिख दूं सिटियस, अल्टियस एंड फोर्टियस, तो इसका मतलब होता है, सॉरी फोर्टियस, हाँ, सी का मतलब यहां पे क्या होता है? फास्टर, स्ट्रॉन्गर एंड हायर, मतलब कि ऊंचा, ठीक है। तो इससे आप पता लगा सकते हैं कि यहाँ पे जो डी ऑप्शन है वो एकदम करेक्ट है। अब देखिए मैंने इस क्वेश्चन में थोड़ा सा चेंज लाया है, मैं चाहता तो यहाँ पे फास्टर, हायर और स्ट्रॉन्गर भी रख सकता था, पर क्वेश्चन वाले भी ऐसे ही करेंगे एग्जामिनर। फास्टर का एक दूसरा वर्ड मैंने यहाँ पे रख दिया जिसका मतलब भी तेज ही होता है, स्विफ्टर, ठीक है। तो ऐसे कंफ्यूज ना हो, यहाँ पे ये भी आपको देखने को मिल सकता है, हमेशा सिंपल चीजें नहीं मिलने वाली हैं पेपर में। चलिए स्टार्ट करते हैं दूसरा टेंथ क्वेश्चन। अब ये क्वेश्चन तो ऐसा है कि जिसने पूरा पढ़ लिया मतलब कि उसे स्वाद आ जाएंगे, मजे आ जाएंगे जी, हकीकत में इतनी मेहनत करी है क्वेश्चन में। तो दसवां क्वेश्चन, लगातार दो ओलंपिक खेलों में 400 मीटर में स्वर्ण पदक किसने जीता? Who won the gold medal for 400 metres run at two consecutive Olympic Games. तो कंसेक्यूटिव का मतलब क्या होता है? लगातार, ठीक है दोस्तों। तो यहां पे क्या कहना चाहता हूं मैं, कौन है करेक्ट आंसर? तो सही बताया आपने एकदम, माइकल जॉनसन, ठीक है। ए ऑप्शन एकदम करेक्ट है, माइकल जॉनसन। फोटो में आप देख सकते हैं कितने मस्कुलर हैं, ठीक है। हालांकि इस टाइम पे ये नहीं खेल रहे हैं, 2000 के आसपास इनके मेडल रहे हैं काफी। तो याद रखें पहला जो, हालांकि मैं याद क्या रखना, यही एक पॉइंट बनता है इस क्वेश्चन का कि 400 मीटर में एक लौते खिलाड़ी हैं जिन्होंने लगातार दो बार गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है दोस्तों। अगर पूछा जाए कब कब, तो 1996 और आपका 2000 सिडनी Olympic Games, ठीक है। ये एक अमेरिकन स्प्रिंटर है, आपको याद रखना है। ओलंपिक्स में इनके 4 गोल्ड मेडल रहे हैं और 8 इन्होंने वर्ल्ड चैंपियनशिप्स जीती हैं, ठीक है। मतलब कि 8 वर्ल्ड चैंपियनशिप्स गोल्ड मेडल्स रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पे एक और ऑप्शन देखने को मिलता है हमें, कार्ल लुइस, ठीक है। कार्ल लुइस, फोटो आप देख सकते हैं कार्ल लुइस जी की, ठीक है। तो इससे आपको क्या देखने को मिलता है दोस्तों?
तो सही बताया आपने कि कार्ल लुइस ने 9 ओलंपिक गोल्ड मेडल्स जीते थे और इनका जो करियर स्पैन है, मतलब कि कब से कब तक इनका करियर चला है, तो 1979 से 1996 तक इनके करियर बहुत अच्छा चला और यही इनके मेन करियर का समय है। चार बार एक ही इवेंट में गोल्ड रहा है इनका। ठीक है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है। अगर कोई पूछे लॉन्ग जंप में ऐसा कौन सा खिलाड़ी है जिसने चार बार गोल्ड मेडल जीता है, तो वो कार्ल लुइस है। ठीक है, पूछे कब कब जीता है, तो 1984 लॉस एंजलिस में जीता है, 1988 जो कि सियोल Olympic Games थे, 1992 बार्सिलोना और 1996 अटलांटा। मतलब कि चार लगातार जीते हैं, वो भी सिर्फ चार नहीं, चार लगातार जीते हैं। ठीक है, नेक्स्ट कौन है यहाँ पे? नेक्स्ट आप देख सकते हैं एल्विन हैरिसन। ठीक है, एल्विन हैरिसन, तो इनके तो खैर बात ही छोड़ दीजिए, आप जानना इन्हें चाहते हैं तो मैं बता देता हूँ। हालांकि काफी फेमस पर्सनैलिटी है, अच्छी पर्सनैलिटी है, कुछ यूनिक सीखने को मिलेगा इनसे हमें। तो फोर इंटू हंड्रेड मीटर में इनका गोल्ड है 1996 रिले रेस में। ठीक है, और four into hundred metre race में ही 2000 सिडनी ओलंपिक्स में भी इनका गोल्ड था। मैंने यहाँ पे था का शब्द यूज करा है क्योंकि इनको डिसक्वालीफाई कर दिया गया था इस टीम को, क्योंकि इसमें एक प्लेयर थे जिनका नाम ऑन्टोनियो ऐसे ही कुछ था, अंटोनियो, तो उनको ड्रग डोपिंग केस में उनको बाहर निकाल दिया गया, डिस्क्वालीफाई कर दिया गया। इस वजह से पूरी टीम को ही उनका मेडल छीन लिया गया। अब ये फेमस क्यों है? तो दोस्तों इस रेस में इनके भाई जो हैं, जो ट्विन ब्रदर हैं, जो आपके सामने आए हैं इस टाइम पे, जिनका नाम कैल्विन है, तो एक का नाम क्या है, एक का नाम है एल्विन, दूसरे का नाम क्या है, कैल्विन। तो एल्विन कैल्विन हैरिसन दोनों एक ही रिले रेस में देखे गए थे। ओलंपिक्स के हिस्ट्री में पहली बार ऐसा देखा गया कि दो ट्विंस ब्रदर एक इवेंट में पार्टिसिपेट किया और जीते भी थे। ठीक है दोस्तों, तो याद रखें, आपके सामने एक और फोटो आप देख सकते हैं ब्लू ड्रेस में, जो एक हाथ हाथ उठा रखा है, एक उनके साइड में, दोनों की शक्ल आप देखेंगे आपको डिट्टो सेम दिखेगी। ठीक है, इसके बाद इसका अगला ऑप्शन ग्रेगरी हॉगटन। ठीक है, तो ये आप जानते होंगे, हालांकि इतनी हाई पर्सनैलिटी नहीं है पर इनके भी अच्छे मेडल्स रहे हैं। सिल्वर मेडल रहा है इनका 2000 सिडनी में फोर इंटू फोर हंड्रेड मीटर में, और दो बार ब्रॉन्ज रहा है, ठीक है, 1996 और 2000 में। तो आप याद रखें, हालांकि ओलंपिक्स में तो पार्टिसिपेट करना ही बहुत बड़ी बात है। ठीक है जी, मैं उन खिलाड़ियों के कंपैरिजन में कह रहा था जिनके बारे में मैंने पहले बताया है। अब आ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। नॉकआउट के आधार पर 21 टीमों में निर्धारण में ऊपरी आधे निचले आधे में टीमों की संख्या क्या है, बाईस की संख्या भी बताएं। In a fixture of 21 teams on knockout basis, what is the number of teams in upper half, lower half and also tell the number of byes. तो काफी इजी क्वेश्चन है, लेकिन बड़ा है तो जो स्टूडेंट्स हैं वो देख के इसको छोड़ देते हैं, पर छोड़ना नहीं है। ठीक है दोस्तों, करना है इसको। तो आपको पता होगा यहाँ पे क्या है, एक तो विषम संख्या है, 21 एक विषम संख्या है, तो आपको पता होगा फॉर्मूला क्या होता है विषम के लिए।
अगर आपको ऊपर के देखने हैं, ये मैं बता देता हूँ, ये हाफ है, ऊपर का फिक्सचर ये है, नीचे की टीम्स ये हैं, ठीक है। तो n plus one divide by two, तो 21 में एक जोड़ा डिवाइड करा 2 से, तो 22 डिवाइड बाई 2 मतलब कि 11। तो पहली बात 11, पहला आपका जो मैंने चीज निकाली है, मतलब कि ऊपरी भाग में 11 टीमें होंगी। यहाँ पे बी और सी तो यहीं पे गलत हो जाते हैं, अब बचता है ए और डी। अब क्या है, नीचे देखना है तो नीचे कितने बचे, अगर ऊपर 21 में से ऊपर आपकी 11 हो गई तो नीचे 10 बची, तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। लेकिन इसके अलावा यहाँ पे 22 पूछा है तो 22 कितनी होंगी दोस्तों, 21 टीम है हमारे पास। इसके ऊपर अगर two into two into two करके देखें, 2 की पावर कितनी आती है, तो 2 की पावर 5 आती है, जिसे हम 32 कहते हैं। तो 32 में से अगर आप 21 हटा देंगे तो कितना बचेगा, 11। तो मतलब कि डी ऑप्शन एकदम करेक्ट है, लेकिन एग्जाम में ऐसे ही समय बचाना पड़ता है। बारहवां क्वेश्चन, कंकाल प्रणाली और दांतों की वृद्धि और विकास किस उम्र से संबंधित है? Which age is related to the growth and development of the skeletal system and teeth? तो किस एज से संबंधित है दोस्तों? तो सही बताया आपने एकदम, एनाटॉमिकल एज। क्या उनसी दोस्तों, एनाटॉमिकल एज। यहाँ पे बी ऑप्शन एकदम करेक्ट रहेगा। और मैं यहाँ पे बताना चाहूंगा कि ये जो क्रोनोलॉजिकल एज है, देखिए Physical Education में एज को आप कई तरीके से पता कर सकते हैं। और अब आप पूछेंगे कि एज को पता, पता करने की मुझे ज़रूरत क्या है, मुझे क्यों बता रहा है टीचर। जब आप डिफरेंट स्कूल्स में आप तैयारी करवाएंगे, कोचिंग देंगे या आप Physical Education टीचर हैं, तो आपको वहाँ पे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स देखने को मिलेंगे। कोई छोटा है, कोई बड़ा है, कोई मैच्योर है, कोई नहीं है, किसी की हड्डियाँ अभी डेवलप नहीं हुई हैं, कोई साइकोलॉजिकली मैच्योर नहीं है, किसी की सही में एज कम है। तो वहाँ पे ये बहुत रोल करता है जब आपको ट्रेनिंग सेशंस बनाने हैं कि भाई इन 5 बच्चों का ग्रुप में ये बनाऊंगा, इन 5 का ये बनाऊंगा, तो उस टाइम पे आपको एज देखनी पड़ती है, ठीक है। तो कालानुक्रमिक उम्र ये कौन सी होती है दोस्तों? तो ये वो उम्र होती है जो आपके डॉक्यूमेंट्स में होती है, ठीक है, जो आपकी हकीकत में जो उम्र है, ठीक है, जैसे किसी की 25 होगी, किसी की 30 है, ये वो है। अब आ जाती है एनाटॉमिकल एज। एनाटॉमिकल एज आपकी किससे, एक तो स्केलेटल सिस्टम मतलब कि हड्डियों से पता लगाई जा सकती है, और दूसरा दांतों से। दांतों से आपको पता होगा कि भाई 32 दांत किसके होते हैं, जो आपके 21-22 साल के हो जाते हैं, जो पूरे प्रॉपरली आपके मिल्की टीथ्स जब चले जाते हैं, ठीक है, विजडम टीथ्स जिसे हम कहते हैं, एक्सपीरियंस टीथ्स, ठीक है दोस्तों। इसके बाद अगर मैं देखूं साइकोलॉजिकल एज, मतलब कि एक स्टूडेंट की मैच्योरिटी कितनी है। कुछ स्टूडेंट 16 साल की उम्र में ही मैच्योर हो जाते हैं और कुछ 24 साल की उम्र में मैच्योर नहीं हो पाते हैं, तो टीचर को ये देखना पड़ेगा। इसके बाद फिजियोलॉजिकल एज, फिजियोलॉजिकल एज में आप जैसे देख सकते हैं <coughs> कि ह्यूमन बॉडी में प्यूबर्टी आती है, एक एज में हमारी बॉडी प्यूबर्टी फील करती है जो पिट्यूटरी ग्लैंड के कारण होता है, जिसमें मेंस में आपके डिफरेंट सेकंड सेक्सुअल कैरेक्टर्स देखने को मिलते हैं। हाइट बड़ी हो जाती है, बॉडी मस्कुलर होने लग जाती है, मूछें आने लग जाती हैं, दाढ़ी आने लग जाती हैं, ऐसी गर्ल्स में पीरियड्स आने लग जाते हैं। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार की चीज़ें होने लग जाती हैं। तो ये फिजियोलॉजिकल एज है। थर्टीन क्वेश्चन क्या है दोस्तों, ओलंपिक खेल के उद्घाटन की घोषणा कौन करता है? Who declares the Olympic Games open. Instagram पर हमने इस क्वेश्चन को कराया था। अगर आप हमारे Instagram से नहीं जुड़े हुए हैं, Telegram से नहीं जुड़े हुए हैं, तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, क्लिक करके तुरंत जुड़ जाइए अगर इस प्रकार के क्वेश्चन आपको डेली लगाने हैं। ठीक है, तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, लेकिन बहुत ही गलत करा है साथियों ने। तो इसका आंसर जो है तो वो है मेजबान देश का प्रतिनिधि, representative of the host country. ठीक है दोस्तों, देखिए स्पीच और ओपन गेम्स में अंतर है। स्पीच देना इज अ डिफरेंट थिंग और गेम्स को ओपन घोषित करना एक अलग चीज है। अगर स्पीच की बात आती है तो स्पीच प्रेसिडेंट देते हैं जब गेम ओपन होते हैं उस टाइम पे, लेकिन प्रेसिडेंट स्पीच देने के बाद रिप्रेजेंटेटिव को बुलाते हैं। रिप्रेजेंटेटिव कोई भी हो सकता है, उस देश का गवर्नर हो सकता है, प्राइम मिनिस्टर हो सकता है, कोई बड़ी रॉयल फैमिली का हेड हो सकता है। ठीक है दोस्तों, फोर्टीन क्वेश्चन, चौदहवां क्वेश्चन, पूरे बल के साथ वायु को बाहर निकालने के बाद फेफड़ों में शेष हवा की मात्रा, the amount of air remaining in the lungs after maximum expiration. ये कह रहा है आपने सांस ली और लेने के बाद छोड़ते हो जब, तो नॉर्मली छोड़ दी, लेकिन नॉर्मली छोड़ने के बाद भी आपने और ताकत लगा के छोड़ी कि भाई फेफड़ों की सारी हवा मैं आज ही बाहर फेंक दूंगा, लेकिन फेंकने के बाद भी कुछ अमाउंट उसमें रह जाएगा जो आप कभी ह्यूमन अपनी मर्जी से नहीं निकाल सकता। तो उस अमाउंट को क्या कहते हैं, तो रेसिडुअल वॉल्यूम कहते हैं, रेसिडुअल वॉल्यूम। ठीक है दोस्तों, तो बी ऑप्शन मैंने बता दिया। टाइडल वॉल्यूम क्या होता है? टाइडल वॉल्यूम होता है भाई नॉर्मली जो मैं एयर ले रहा हूं और छोड़ रहा हूं, the amount of air that is easily inhaled and exhaled. ठीक है, वो 500 ml होता है। कितना होता है? 500 ml होता है। जो अभी आप ले रहे हो ना, वीडियो देखते देखते आराम से ले रहे हो और छोड़ रहे हो, ले रहे हो और छोड़ रहे हो, तो ये क्या है? ये टाइडल वॉल्यूम है। ठीक है, इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम क्या होता है? मतलब कि आपने सांस ली, 500 ml ले ली, लेकिन उसके बाद भी आप भाई और ज़्यादा ले सकते हो, 1200। तो 1200 जो हो गई यहाँ पे, ये क्या है? तो ये इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम है। ऐसी एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम क्या है? आपने 500 ml सांस ली और 500 छोड़ दी, ठीक है, लेकिन आपने छोड़ने के बाद क्या सोचा, नहीं थोड़ा और दम लगा के छोड़ूंगा, तो वो जो दम लगा के छोड़ा है वो क्या है? Expiratory reserve volume. Video easy नहीं है, कंटेंट ज़्यादा है, तो वीडियो को 2-3 बार देखें तभी समझ आएगी वीडियो। ठीक है दोस्तों, फिफ्टींथ क्वेश्चन, सुपर कंपेंसेशन प्रभाव किसने दिया? Who gave super compensation effect? तो दोस्तों किसने दिया है? तो सही बताया आपने एकदम यहाँ पे, हालांकि ये सबको नहीं पता होगा, निकोले एन योकोलेव, ठीक है, निकोले एन योकोलेव। तो ये आपको याद रखना है, हालांकि थोड़ा यूनिक क्वेश्चन है, पर आजकल स्पोर्ट्स ट्रेनिंग में ऐसे क्वेश्चन बहुत आ रहे हैं। सारे डिस्कवरर को आप याद रखें किसने क्या डिस्कवर किया है। जैसे यहाँ पे पहला जो आपका नाम दे रखा है यर्किस डॉडसन, ठीक है, यर्किस डॉडसन, इन्होंने क्या किया था, इन्होंने परफॉर्मेंस और एरोजल का एक ग्राफ बनाया था, ठीक है, परफॉर्मेंस और एरोजल का। आप इसे फोटो में भी देख सकते हैं किस प्रकार का एक ग्राफ था, ठीक है। इसमें इसको हम यू इन्वर्टेड ग्राफ भी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? यू इन्वर्टेड ग्राफ, मतलब कि उल्टा यू दिखाई देता है इस ग्राफ में। तो पेपर में क्वेश्चन आया उल्टा यू किस में दिखता है, इन्वर्टेड यू किस में दिखता है, तो आप क्या बताएंगे, परफॉर्मेंस, स्ट्रेस या एरोजल ग्राफ में। इसमें यह बताया जाता है कि जब आपको एक नॉर्मल ऑप्टिमम स्ट्रेस होता है, ऑप्टिमम स्ट्रेस मतलब कि एक मीडियम लेवल का स्ट्रेस, ना बहुत कम, अगर बहुत कम होगा तो आप बोर हो जाओगे, खेलने में मज़ा ही नहीं आएगा स्ट्रेस। अगर आप मस्ती लेते हुए खेलोगे तो कभी आपकी परफॉर्मेंस नहीं आएगी। और अगर आप बहुत ज़्यादा तनाव ले लेंगे कि भाई आज तो पता नहीं क्या होने जा रहा है, आज तो मैं पक्का हारूंगा, मेरे सामने तो बहुत इंडिया टीम के प्लेयर खेल रहे हैं, तो वो भी आपकी परफॉर्मेंस एकदम बेकार रहेगी। लेकिन आप नॉर्मल स्ट्रेस लेके चलेंगे, एक अच्छा पॉजिटिव स्ट्रेस, ठीक है, तो उस टाइम आपकी ऑप्टिमम परफॉर्मेंस रहेगी, मतलब कि सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस, ठीक है दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर। होमवर्क आने वाला है दोस्तों, तो वीडियो को देखना बंद नहीं करना है। होमवर्क का तो जवाब आप सभी देते हैं, बहुत अच्छा भी लगता है। तो सोलह क्वेश्चन, शारीरिक शिक्षा के पूरे क्षेत्र का वह चरण जो बड़ी मांसपेशियों की गतिविधियों मतलब कि बाहुबल और उनके संबंधित प्रतिक्रियाओं से संबंधित है। Physical education is that phase of the whole field of education that deals with the big muscle activities and their related responses. तो किन से डील करता है दोस्तों? तो सही बताया आपने एकदम, बिग मसल एक्टिविटीज से डील करता है। लेकिन ये डेफिनेशन दी किसने थी? तो जे बी नैश ने दी थी, ठीक है दोस्तों, जे बी नैश ने दी थी। फिजिकल एजुकेशन की फील्ड में एक बड़ा नाम है, जिनका फुल नाम अगर पूछा जाए तो आप बता देना कि जे ब्रैन नैश, ठीक है। कभी कभार ऑप्शन में जे बी ना आए, हालांकि जे बी ही आता है, पर आने वाले टाइम में जे ब्रैन नैश भी आ सकता है, तो आप याद रखें। सेवनटीन्थ क्वेश्चन फिर आता है आपका आज का होमवर्क। तो क्या है? स्पोर्ट्स साइकोलॉजी एथलेटिक्स में किसी के व्यवहार का पता लगाता है, यह किसने कहा? Sports psychology explores one's behaviour in athletics, who stated this? तो किसने कहा दोस्तों? तो सही बताया आपने एकदम, इसका आंसर है सिंगर, ठीक है। गाने वाला सिंगर नहीं है दोस्तों, एक फेमस पर्सनैलिटी का नाम है यहाँ पे सिंगर। अब आ जाते हैं आपके आज के होमवर्क पर। अट्ठारहवां क्वेश्चन, मुझे ये देखना है कि तीनों के तीनों होमवर्क कौन सही देता है। जो तीनों होमवर्क सही देगा तो उसका स्पेशली वीडियो में नाम लिया जाएगा, ठीक है।
तो अठारहवां क्वेश्चन क्या है दोस्तों, गुजरात में दुनिया के सबसे बड़े नरेंद्र मोदी स्टेडियम का उद्घाटन किसने किया? Who inaugurated the world largest Narendra Modi stadium in Gujarat? Options आपके सामने हैं और बताना जरूर है दोस्तों, अभी तक वीडियो देख रहे हो और होमवर्क ना बताओ तो ये बड़ी नाइंसाफी होगी मेरे साथ। इतनी मेहनत करके आपको पूरी वीडियो एक्सप्लेन करी है आज। उन्नीसवां क्वेश्चन, खेल मंत्रालय ने किस स्वदेशी खेल को शामिल करने की मंजूरी दी है? The sports ministry has approved the inclusion of which indigenous sports. तो अब बताना किन किन को इस इंडिजीनियस स्पोर्ट्स की जो लिस्ट है उसमें शामिल कर लिया गया है। बीसवां क्वेश्चन, वर्तमान में world shooting para sports world, ठीक है, वर्तमान में shooting para sports world cup 2021 में किस भारतीय ने स्वर्ण जीता? Currently who Indian won gold in world shooting para sport world cup 2021। ये क्वेश्चन हार्ड है, देखो मैं पहले ही बता रहा हूँ ये क्वेश्चन हार्ड है, ऊपर के दो इतने हार्ड नहीं है। तो भाई तीन में एक क्वेश्चन तो हार्ड बनता है, तभी तो उन स्टूडेंट्स का पता चलेगा जो क्रीमी है इस टाइम पे, जो अच्छे बेहतरीन परफॉर्मेंस दे रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो कैसी रहेगी दोस्तों इस कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आपकी हेल्प होती है तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो को दूर दूर तक अपने साथियों के शेयर करें। Have a nice day, bye bye.